Hello friends, welcome back to our YouTube channel finance Gyan. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप कैसे online EDP training कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जानने के लिए ये वीडियो प्लीज़ पूरा एंड तक देखें और किसी भी पॉइंट को स्किप ना करें।
और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर हिट करें, जिससे आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, अब आप हमको फॉलो कर सकते हैं हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट पे, और फाइनेंस से रिलेटेड या इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप हमको सीधे डायरेक्ट मैसेज के थ्रू इंस्टाग्राम में क्वेश्चंस पूछ सकते हैं।
दोस्तों, आपको पता है pmegp loan में edp training का यानी एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम ट्रेनिंग का कितना बड़ा रोल है। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से पहले ट्रेनिंग ऑफलाइन और ऑनलाइन मोड दोनों से होती थी, बट दोस्तों अब ये सिर्फ ऑनलाइन मोड से ही होती है ड्यू टू कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक। तो आज के इस वीडियो में हम मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि कैसे आप online EDP training कर सकते हैं, उसका क्या प्रोसीजर है और क्या उसकी इंपॉर्टेंस है, आपने क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना है। तो दोस्तों चलिए हम देखते हैं हम online EDP training कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप जो आपका pmegp की वेबसाइट है K V I C online dot gov dot in, आप उस पर आ जाएं। दोस्तों देखिए मेरे सामने मैंने वेबसाइट ये ओपन कर ली है अपने लैपटॉप पे। अब यहाँ से देखिए आपके सामने जो login form for registered applicant लिखा हुआ है दोस्तों, आप इस पर क्लिक कर लें। जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया तो आप यहाँ देखेंगे, ये देखिए हमारे सामने ये पोर्टल खुल गया। तो यहाँ आप सबसे ऊपर देख सकते हैं pmegp online EDP training लिखा हुआ आ रहा है, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पॉपअप आएगा। इसमें आप देखें, आप इसका online EDP training का सर्कुलर देख सकते हैं। उसके अलावा आप edp training को करने के लिए यहाँ पे क्लिक करके कर सकते हैं। कोई आपके मन में क्वेरीज हो, क्वेश्चन हो तो फ्रिक्वेंटली आज क्वेश्चन इसमें बता रखे हैं दोस्तों, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। आप वेबसाइट को डायरेक्टली विजिट कर सकते हैं, udyami dot O R G dot in website है online EDP training के लिए। उसके अलावा आप कांटेक्ट कर सकते हैं, या कांटेक्ट नंबर दे रखे हैं दोस्तों, हेल्प के लिए हैं ये आपकी। अगर आपको कोई भी हेल्प लेनी हो आप ईमेल कर सकते हैं या कांटेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए दोनों चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं। तो आपके लिए दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत ही ईजी और बहुत ही, अ, सिंपल वे में ये प्रोग्राम, अ, बना रखा है, जिससे आप online EDP training कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए आगे हम चलते हैं। यहाँ पे हम करेंगे click here for online O D P, E D P training में क्लिक। देखिए जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया, मेरे सामने ये दोस्तों ये पेज ओपन हो गया है, ये विंडो मेरे सामने ओपन हो गई है। अब आप यहाँ पे देखेंगे prime minister employment generation programme के नीचे लिखा हुआ है click here to continue join EDP programme. तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं।
जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये विंडो ओपन हो गई है edp training की। देखिए दोस्तों, मेरे सामने ये विंडो ओपन हो गई है। सबसे ऊपर आप देखेंगे सबसे पहले लिखा है EDP for PMEGP beneficiary, यानी जो pmegp का बेनिफिशरी है उसके लिए, जिसका लोन सैंक्शन हो गया है बैंक से, ये उनके लिए है। अब यहाँ देखिए एप्लीकेशन आईडी या रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपको रिक्वायर्ड है अपनी ट्रेनिंग स्टार्ट करने के लिए। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, मैं एक बार दिखा देता हूँ इस पर आप कैसे कर सकते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए आपके सामने आया pmegp loan beneficiaries, तो आपने इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर, जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है जिस पे आपको मैसेजेस या कॉल आ रहे हैं pmegp या KVIC DIC sponsoring agencies की तरफ से, उसको आप यहाँ पे फीड करेंगे और वेरीफाई जब पे क्लिक करेंगे दोस्तों, आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, आपने ओटीपी डालना है और आप आगे उसको प्रोसीड कर सकते हैं। अब उन दोस्तों के लिए सपोज़ किसी का pmegp का लोन अभी सैंक्शन नहीं हुआ है लेकिन वो edp training करना चाहते हैं, और आप कर भी सकते हैं, ऐसा कोई रिक्वायरमेंट नहीं है कि आप ना करें, आप पहले कर लें तो वो आपके लिए प्लस पॉइंट होगा क्योंकि आपके लोन सैंक्शनिंग के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो यहाँ देखिए दोस्तों, सेकंड पॉइंट पर हम आते हैं, EDP programme for others, registration required for EDP training, आप यहाँ से क्लिक कर सकते हैं। इसके साथ मैं आपको बता दूं, आप यहाँ देखिए एक ये जो बीच में मिडल में दे रखा है दोस्तों, EDP outline. EDP में होता क्या है आपको बता देता हूँ। देखो EDP outline में मैं क्लिक किया, यहाँ मैं आ गया हूँ इस पर। फ्रेंड्स, आपने 11 मॉड्यूल हैं, यानी 11 वीडियो लेक्चर्स हैं जो आपने इसमें करने होते हैं। तो इसको मैं आपको थोड़ी देर में इसको डिटेल में बताऊंगा इसमें करना क्या है। इससे पहले मैं आपको एक बार यहाँ पे edp training का बता देता हूँ अदर्स के लिए कैसे हमने करनी है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे रजिस्टर कर लेंगे। मैं यहाँ पे रजिस्टर कर लेता हूँ फटाफट। डिटेल्स में देखिए क्या डालना है आपने रजिस्टर करने के लिए, edp training के लिए अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, अपना नाम डालेंगे, अपना ईमेल एड्रेस डालेंगे, पासवर्ड आप अपना क्रिएट करेंगे और उसको कंफर्म करेंगे और साइन अप करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने अपनी सारी डिटेल्स फिलअप कर ली है, मोबाइल नंबर, नेम, उसके बाद आपका ईमेल आईडी और पासवर्ड मैंने यहाँ डाल दिया है। अब इसके बाद यहाँ पे मैं साइन अप पे क्लिक करता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही हमने यहाँ पे लॉगिन किया, हमने अपना आईडी और पासवर्ड क्रिएट कर लिया और उसके साथ ही हमने अपना लॉगिन कर लिया है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, आईडी पासवर्ड मेरा क्रिएट हो चुका है। अब मैं यहाँ से आपको लॉगिन करके दिखाता हूँ कैसे आपने लॉगिन करना है। आईडी पासवर्ड आपका जब क्रिएट हो गया है, उसके बाद आपने क्या करना है, EDP courses and nurturing में आप जाएंगे। यहाँ से आप जाएंगे दोस्तों, देखिए आपको मैं फ्री ट्रेनिंग प्रोग्राम दिखा रहा हूँ जो दो दिन का है, two days free orientation programme. तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। यहाँ पे मैं अपना मोबाइल नंबर फीड करूँगा जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर मेरा है, जो मैंने अभी रजिस्टर किया है, इसको मैं वेरीफाई करता हूँ। यहाँ पे अपना अपने पासवर्ड डालना है दोस्तों, जो भी आप पासवर्ड बनाएंगे उसको आपने याद रखना है, इस चीज़ का ध्यान दें।
यहाँ पे मैंने अपना आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लिया। तो यहाँ पे जैसे ही मैंने लॉगिन किया दोस्तों, आपने अपनी प्रोफाइल पहले कंप्लीट करनी है। यहाँ देखिए दोस्तों, मैं इस इंटरफेस पे आ चुका हूँ। मेरे सामने ये विंडो खुल गई है। मैंने लॉगिन कर लिया था। मैंने आपको बताया कैसे लॉगिन करना है। आपने लॉगिन करने के बाद अपनी जो edp training module में अपनी जो प्रोफाइल है, पहले आपने इसको पूरी करनी है। एडिट प्रोफाइल पर क्लिक करके अपना यहाँ सारी डिटेल्स फिलअप कर दें दोस्तों। आधार नंबर अपना डालें, पैन नंबर फीड कर दें, अपना मोबाइल नंबर आपका ऑटोमेटिकली आ गया है। कोई आपका व्हाट्सअप नंबर है तो आप उसको डाल सकते हैं। अपना डेट ऑफ बर्थ इसमें फुल कर लें और उसके बाद दोस्तों अपना एड्रेस आप यहाँ फिलअप कर लें। आधार और अपने, देखिए आधार की जो इमेज है वो फ्रंट और बैक दोनों की इमेज होनी चाहिए। इसके साथ ही आपका सैंक्शन लेटर जो है उसकी इमेज भी यहाँ पे अपलोड होगी। अगर आपका pmegp वाले मॉड्यूल में आप जा रहे हैं जो फॉर pmegp beneficiaries था, उसमें अगर है तो आपके आधार की भी और आपके साथ में, इसके साथ में आपके जो सैंक्शन लेटर है उसकी भी इमेज इसमें अपलोड होगी। तो अब यहाँ देखिए, इसके बाद यहाँ देखिए लेफ्ट हैंड साइड में मॉड्यूल्स में हम जब जाएंगे तो यहाँ पे दस ग्यारह मॉड्यूल्स दिखाता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये मॉड्यूल्स होते हैं, ग्यारह मॉड्यूल्स जो आपने पूरे करने हैं। आप ये वीडियोज़ हैं, इसमें एक्चुअली वीडियो लेसन्स हैं, आप आपने पूरे देखने हैं। देखिए दोस्तों, आप जब वीडियो लेसन्स में देखेंगे, मैं आपको शो करता हूँ, ये वीडियो लेसन है। सपोज़ एक मैंने वीडियो लेसन चलाया, तो इसमें आपने क्या करना है, तो वीडियो लेसन एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट देखें, एटलीस्ट पचास परसेंट देखें वीडियो लेसन। जब वीडियो लेसन आप देख लेंगे तो उसके बाद आपने क्या करना है, असेसमेंट में जाना है। असेसमेंट में आपका दोस्तों एक क्वेश्चनर आएगा, क्वेश्चंस आएगा, पाँच से दस क्वेश्चन आपके जो आएंगे उसके आपने आंसर करना है और उसमें आपको पास होना है। जो भी पासिंग मार्क्स है that is more than fifty percent, वो आपने सिक्योर करने हैं, तो आपको वो मॉड्यूल पूरा माना जाएगा। आपने एक मॉड्यूल किया, सपोज़ ये मॉड्यूल है, मान लिया हमने ये देखिए प्रोग्राम ओरिएंटेशन, इसमें मॉड्यूल में जो भी वीडियोज़ हैं आपने पूरे देखे। उसके बाद नेक्स्ट डे आप सेकंड मॉड्यूल करेंगे, उसके बाद उसके नेक्स्ट डे आप थर्ड मॉड्यूल करेंगे। तो ये दोस्तों ग्यारह मॉड्यूल्स हैं, ग्यारह मॉड्यूल्स का पूरा प्रोग्राम है, यानी दस या ग्यारह दिन का पूरा प्रोग्राम ये होता है। और आपने डेली उसमें अपना क्वेश्चनर उसके बाद असेसमेंट करके आपने उसको पास करके, तो लास्ट में आपका क्या होगा, एट the end यहाँ देखिए सर्टिफिकेट। जब आपके पूरे ग्यारह मॉड्यूल पूरे हो जाएंगे तो यहाँ से आप सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। अभी एरर आ रहा है क्योंकि मैंने कोई अभी मॉड्यूल ना किया है, तो पूरा नहीं किया है, तो इस वजह से वो सर्टिफिकेट मुझे डाउनलोड नहीं करने देगा। तो ये दोस्तों प्रोसीजर है edp training का जो आपने ध्यान रखना है। और लेकिन एक चीज़ का ध्यान दें कि डेली एक मॉड्यूल करें और उसका क्वेश्चनर अटेंड करें, क्योंकि आप फ्रेंड्स डेली एक ही क्वेश्चनर कर सकते हैं, आप एक दिन में पूरे मॉड्यूल नहीं कर सकते हैं। पूरे मॉड्यूल आप वीडियो ज़रूर देख सकते हैं, बट एक दिन में एक ही क्वेश्चनर आपको मिलेगा करने के लिए, तो आपने उसको पास करना है। अगर उसको आप नहीं कर पाए तो आपने फिर वो नेक्स्ट डे करना पड़ेगा, आप सेम डे उसको दोबारा नहीं कर पाएंगे। तो इन चीज़ों का ध्यान देना है। अगर आप इन चीज़ों का ध्यान देंगे तो आप ईजिली अपना edp training पूरा कर लेंगे फ्रेंड्स, और और आप अपना इजीली आप pmegp loan की जो रिक्वायरमेंट्स है उसको एक जो ये वन ऑफ the requirement है आप उसको फुलफिल कर लेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आपकी कोई भी फर्दर क्वेरीज हो edp training को लेके तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेरे से कमेंट करके आप पूछ सकते हैं।
दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपकी बिजनेस, फाइनेंस या बैंकिंग से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हैं दोस्तों, तो आप हमको हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट में फॉलो करके सीधे डायरेक्ट मैसेज के थ्रू क्वेश्चन पूछ सकते हैं।